लिमिटेशन एक्ट उन्नीस की बात करेंगे। अगर कोई संपत्ति का मालिक 12 सालों तक अपनी संपत्ति पर क्लेम नहीं करता है, मतलब समझने का प्रयास करेंगे कि आपका जमीन है, आपका जो जमीन है, आपका जमीन को कोई कब्जा करके रखा हुआ है, ठीक है, कब्जा करके रखा हुआ और 12 साल तक आप निश्चिंत बैठे हुए हैं, कब्जा करके जमीन का रसीद भी कटा रहा, मतलब सरकार को वही टैक्स दे रहा, आप नहीं दे रहे हैं, ठीक है, और 12 साल तक वो कब्जा किए हुआ है और रसीद भी कटाने लगा है और आप जो है कुछ नहीं कर रहे हैं, उस पर कोई भी एक्शन नहीं ले रहे हैं, क्लेम नहीं कर रहे हैं, तो उसका जमीन से मालिकाना हक जो है समाप्त हो सकता है। तो अगर ऐसा है तो आपका उस जमीन पर से मालिकाना हक जा सकता है, आप उस जमीन के मालिक हट सकते हैं, आपका जो जमीन है वो जा सकता है। यही है लिमिटेशन एक्ट उन्नीस सौ तिरसठ। देखिए जमीन जो है, ठीक है, जमीन जो है वर्तमान में जो व्यक्ति उस जमीन पर रह रहा है उसे संपत्ति का मालिकाना हक दे दिया जाता है। क्यों दे दिया जाता है? तो उसका कारण यही है, देने का जो कारण यही है कि आपके जमीन को वो 12 साल से कब्जा किए हुए है, सरकार को टैक्स दे रहा है और आप जो है उसके लिए कोई भी एक्शन नहीं ले रहे हैं, ठीक है। अब देखिए होता क्या है, प्रक्रिया क्या होता है, उस बात को समझें कि अगर आपकी जमीन है और कोई उसको अगर आ, आप उसका जमीन का रसीद भी कटा रहे हैं, मतलब अब रसीद जो है आप कटा रहे हैं, जमीन कब्जा करने वाला नहीं कटा रहा है, है ना, मतलब आप सरकार को टैक्स दे रहे हैं तो सरकार के सामने मालिक कौन? आप हुए। आपका जमीन को सिर्फ वो कब्जा किए हुए है तो वो तो जबरन कब्जा करना हो गया, तो इस केस में उसको कोई भी न्याय नहीं मिलेगा। हाँ, न्याय कब मिलेगा? जमीन वो कब्जा किए हुए है, जमीन का लगान भी अब उसके नाम से कट रहा है, बारह साल से उसका कब्जा है, और तो जो है उस केस में उसका मालिकाना हक हो सकता है। अब इसमें है हो सकता है, होगा नहीं, है ना, कि ऐसी केस में जो ऐसा अगर केस होता है तो उस पर उसका मालिकाना हक हो सकता है, वो मालिक ऐसा नहीं बोल रहा है कि हो ही जाएगा, ठीक है। चलिए और इस एक्ट को समझते हैं कि अगर कोई व्यक्ति किसी निजी संपत्ति पे 12 साल से अधिक समय से रह रहा है तो अपना अधिकार लेने का दावा कर सकता है। मतलब निजी संपत्ति कहने का मतलब सीधा सीधा अर्थ यही है कि जो संपत्ति है, जो जमीन है, जो प्रॉपर्टी है, वो निजी है, मतलब सरकारी नहीं है। मतलब ये जो है लिमिटेशन एक्ट के अगर बात करें यहाँ पे, तो इस केस में ये जो 12 साल का कब्जा वाला नियम है ये सरकारी जमीन पे नहीं है। सरकारी जमीन को अगर 12 साल आप कब्जा कर लेंगे तो सरकारी जमीन सरकारी ही रहेगा, आपका आपका मालिकाना हक नहीं आएगा। लेकिन किसी भी निजी जमीन को अगर 12 साल आप कब्जा कर लेंगे, उसका लगान भी पे करने लगेंगे, तो उस केस में अगर आप 12 साल से कर रहे होंगे तो आपका मालिकाना हक हो सकता है, मतलब आप मालिक हो सकते हैं, ऐसा नहीं कि होगा ही, ठीक है।
चलिए और कुछ देखते हैं पॉइंट। जैसे इसमें अगर किसी का जमीन 12 साल से कब्जा किए हुए हैं तो 12 साल के दौरान केस फाइल कर असली जो है आसानी से वो केस फाइल कर उसे वापस पाया जा सकता है। देखिए अगर आपका जमीन मान लेते हैं कोई कब्जा कर लिया और ये मामला जो है 12 साल अभी नहीं हुआ है, 12 साल अगर नहीं हुआ है, ठीक है, 12 साल नहीं हुआ है, तो उस केस में उस केस में आसानी से आप जो है उसको केस फाइल करके जमीन का कब्जा कर सकते हैं, कोई तरह का दिक्कत नहीं होगा। लेकिन 12 साल से वो कब्जा किए हुए है, जमीन जमीन का लगान शुल्क पे जो है कर रहा है, तो उस केस में उसको भी न्यायालय में अपना मालिकाना हक बताने का अधिकार है। वो मालिकाना हक जता सक हक जता सकता है, वो मालिकाना हक जो है उसका हो सकता भी है, ठीक है। और देखें इसमें जैसे लिमिटेशन एक्ट उन्नीस के तहत कब्जाधारी अपनी भूमि को बचाने के लिए मुकदमा दायर कर सकता है। देखिए ये जो है कब्जाधारी मतलब जो इस जमीन को मान लेते हैं जमीन को कोई जो कब्जा किए हुए है तो वो कब्जाधारी भी मुकदमा दायर कर सकता है वो आपके ऊपर, वो अपने जमीन को बचाने के लिए, इसलिए कि वो एक लंबे समय से जमीन को कब्जा किए हुए, साथ में जमीन का लगान शुल्क भी पे किए हुए है, वो अपना मालिकाना हक जता सकता है, वो मालिकाना हक की दावा कर सकता है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि वो मालिक हो सकता है या हो जाएगा, ऐसी कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन वो मालिकाना हक जो है वो जता सकता है। इसीलिए देखिए जब भी, अब हम आपको बताते हैं स्पष्ट तरीके से, आप अभी आप समझेंगे, जब भी जमीन का जो भी विवाद है, एक जमीन जो अगर आ, कब अगर आ, कब्जा की अगर बात है, बहुत लोगों का मान लेते हैं जैसा कहना है कि मेरा पचास साल से कब्जा है, चालीस साल से कब्जा है, उस केस में देखिए अगर आपका जमीन का सर्वे सर्वे में गड़बड़ी होके किसी और का नाम हो जाता है और उस, फिर अब वो जमीन को कब्जा कर लेता है, तो आप बताइए कि इसमें गलती आपकी कहाँ पे है? कहीं पे नहीं है। इसलिए कि जमीन का सर्वे गलत तरीके से किया गया तो गलती किसकी? सर्वे करने वालों की, सर्वे ऑफिसर की, जो सही तरीके से उसका सर्वे नहीं किया गया, दूसरे के नाम से जमीन का सर्वे कर दिया गया, जमीन का सर्वे गलत तरीके से हुआ इसलिए जमीन को वो जो है कब्जा कर लिया। अब वो कितनों दिनों से भी कब्जा किए हुए, यहाँ पे वैसा कोई भी मामला अगर आता है तो ये जो है इसमें मालिकाना हक उसी का होता है जिसका पुराना संपत्ति है, जि, जिसका पहले से वो संपत्ति है, ठीक है। अब रही बात यहाँ पे कि अगर आपको इस केस में अगर आपको कोर्ट में केस फाइल करना है तो इसमें जरूरत आपको पुराना दस्तावेज का किए हुए, तो अगर आपका मान लीजिए जितने साल से भी कब्जा किए हुए तो आपको इसमें पुराना दस्तावेज आपके पास होना चाहिए, जैसे पुराना खतियान हो गया या आपका जो है कर्मचारी के द्वारा पुराना जमाबंदी हो गया, या अगर आपके पास पुराना कोई रसीद भी आप कटाए हुए हैं वो भी आपके पास है, तो ये सारा आपका वहां पे जो है काम करेगा अगर आपका कोई जमीन को कब्जा किए हुए तो। लेकिन अगर आपका जमीन जो है, अगर मान लेते हैं कोई ऐसे कब्जा किए हुए और वो जमीन का वही रसीद भी कटा रहा है और वो मामला सर्वे से संबंधित नहीं है, बहुत समय से वो जमीन जो है वो जमीन पे रह रहा है, उस पर उसका घर बना हुआ है और वो 12 साल से अधिक है, है ना, 12 साल से अधिक है, तो इतना आसान आसानी तरीके से आप उसको वहां से नहीं हटा सकते हैं। आपको ठीक है, न्यायालय का एक प्रक्रिया होगा, न्यायालय में जाना होगा, हो सकता है दोनों पक्ष को जाना पड़े, लेकिन जो कब्जा किए हुए है उस केस में वो अपना मालिकाना हक जो है कर सकता है, वो भी न्यायालय में जा सकता है और उसको जो है एक तरह से मालिकाना हक मिल भी सकता है। ठीक है, दूसरा केस आता है कि जमीन का आपका जो है कब्जा किया हुआ है, मान लेते हैं बहुत दिनों से कब्जा किए हुए है, हो सकता है 12 साल से हो, 20 साल से हो, जितने दिनों से कब्जा किया हुआ, लेकिन जमीन का रसीद अभी आज तक अभी आप ही कटा रहे हैं, सिर्फ जमीन को कब्जा कर लिया है और अब वर्तमान में भी आप जो है उसका रसीद कटा रहे हैं। तो आपके पास देखिए अब यहाँ पे मामला क्या हो जाता है, जब आप रसीद कटा रहे हैं तो वो आप ही का एक तरह से जमीन हुआ। उस केस में बहुत लोग ऐसे क्या होते हैं कि न्यायालय में स्पष्ट भी नहीं करते हैं कि ये जमीन जो है बहुत दिनों से कब्जा है, इसको 2 साल, 3 साल या 1 साल या 2 महीना पहले इसको जबरन कब्जा कर लिया गया, ऐसा मामला उठा देते हैं। और इसमें प्रूफ तो है ही कि जमीन का लगान शुल्क जो जमीन का मालिक ही पे कर रहा है। तो इस तरीके का अगर मामला आता है तो इस तरीके का मामला का केस जीतना आसान हो जाता है, इसलिए कि जमीन का जो है खुद वो रसीद कटा रहा है, उसके नाम से रसीद कटा रहा है, उसके नाम से जमीन का जमाबंदी कायम है और आप उसको कब्जा करके बैठे हैं, उसके नाम से जमीन का खतियान है, तो सब कुछ जब उसके नाम से जमीन का मालिकाना भी हक भी उसी का होगा और उसको जो है कब्जा दिलाया जाएगा। अगर कोई भी कितने दिनों से भी कब्जा करके बैठा हुआ है तो कब्जा जो है वापस देना पड़ सकता है। अब एक मामला उठता है कि गलत कागज बना के जमीन का कब्जा करा लिया गया, ठीक है, जैसे मतलब कि जमीन तो कब्जा किए हुए लेकिन उसका जो कागज बना हुआ है, कब्जा किए हुए है, ठीक है, लेकिन उसका कागज जो तैयार किया गया है, है ना, वो फर्जी है, है ना, उस केस में क्या होगा? देखिए, जब जो जमीन का कागज है वो अगर सरकारी रिकॉर्ड में, बात को समझने का प्रयास करेंगे, जमीन का जो कागज है जो कब्जा किया हुआ है और उसका जो जमीन का कागज है वो सिर्फ अगर उसके घर में है, कोई सरकारी रिकॉर्ड में दर्ज नहीं है, तो वो कागज वैलिड नहीं माना जाएगा न्यायालय में। बात आप समझिए, पहले भी ये प्रक्रिया था कि जो भी जमीन मान लेते हैं ये, ये बिक्री हो या किसी को दान में दिया जाए, जैसे भी हो, क्या उसका लिखित रूप तैयार करने का नियम था कि नहीं था? तो अगर वो सही नियम प्रक्रिया के तहत किया गया है तो फिर तब तो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर वो एक तरह से गलत नियम तरीके से किया गया है, जमीन का जो दस्तावेज है, जो उनके पास जो जमीन का दस्तावेज है वो फर्जी है, उसका कोई भी सरकार हो सकता है वो सही में लिखाया हो, ऐसा कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन उसका सरकारी रिकॉर्ड में कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं है, सरकार के पास उस, उसका कोई भी जानकारी दर्ज नहीं है, तो उस केस में वो कागज क्या हो गया, फर्जी ही हो गया ना। सरकार के रिकॉर्ड में तो कोई भी इंफॉर्मेशन है नहीं। तो अगर आप कब्जा करके बैठे हुए तो आपका फिर आधार क्या है? तो उस केस में भी जो है जमीन का कब्जा अगर आप किए हुए हैं तो आपके हाथ से जमीन जा सकता है। जमीन का जो जिसका मालिकाना हक है, जिसका नाम दर्ज है, उसके पास वो जमीन वापस जो है मिल सकता है उस केस में भी, अगर कागज नहीं भी हो तो। तो ये जो सारे प्रक्रिया है, सारे प्रक्रिया के तहत अब है क्या कि अगर ऐसा कोई मामला उठा है कि नहीं उठा है, तो आई बटन पे एक लिंक है, आप जाके वीडियो देख सकते हैं। और वीडियो में ऐसा ही एक 12 साल कब्जा से संपत्ति जो है संबंधित एक जजमेंट का स्टोरी बताए हुए हैं, जो कि रियल स्टोरी है और सभी लोग जानते भी हैं इस स्टोरी के बारे में, और जो आप ऑनलाइन सर्च करेंगे तो भी ये आपको मिलेगा, ठीक है। तो अब जाके देख सकते हैं और उसको समझ सकते हैं, देखें जाके उसको कैसे उसका जो है निर्णय हुआ था। आशा करते हैं वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक जरूर कर दें। चैनल को पहली बार देख रहे हैं सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन उसको जरूर दबा लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में।